Hello guys, I am Nikki और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel IQstudentspoint. Guys, जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे YouTube channel IQstudentspoint पर पॉलिटिकल ऑनर्स के स्टूडेंट्स की क्लासेस स्टार्ट हैं और आप लोगों को ये भी पता है कि कंपैरेटिव गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स का जो आपका सब्जेक्ट है उसको मैंने कंप्लीट करवा दिया है। मैंने आपको बोला था कि इसकी क्वेश्चन सीरीज़ जो है बहुत जल्दी आपको प्रोवाइड करी जाएगी, लेकिन थोड़े हेल्थ इश्यूज़ की वजह से हम आपको वो नहीं दे पाए हैं। सो डोंट वरी, आपको एक दो दिन में वो भी प्रोवाइड कर देंगे। सो अभी जो हमने कंपैरेटिव पॉलिटिक्स के बाद सब्जेक्ट लगाया है दूसरा, वो है Public Administration. Public Administration की दो यूनिट्स बची थी। सो दो यूनिट्स में आज हम थर्ड यूनिट लगा रहे हैं और थर्ड यूनिट जो है हमारी वो है सार्वजनिक नीति, Public Policy. Public Policy अब आप देखिए दो यूनिट्स में इसको बांटा गया है। अब आप बोलोगे कि मैम ये तो इतने सारा है, तो संकल्पना, प्रासंगिकता, दृष्टिकोण, इसके जो रेलेवेंस है और पर्सपेक्टिव है, इसका Implementation है, ये मूल्यांकन होता है, Evaluation, ये दोनों जो टॉपिक्स हैं, ये दोनों टॉपिक्स इस यूनिट में जो दिए गए हैं वो आपको एक साथ ही पढ़ाए जाएँगे, क्योंकि इन पर अलग-अलग क्वेश्चन नहीं आता है। ठीक है, सो आपको ये सारी चीज़ें एक साथ ही पढ़ाई जाएँगी। और आप लोग, मैंने आप लोगों को यहाँ इसलिए ये बात बताई है कि आप लोग बाद में मुझसे ये शिकायत ना करें कि मैम आपने इसके आगे का तो कुछ करवाया ही नहीं है, क्योंकि ये सारे टॉपिक्स आपस में लिंक्ड हैं और इन पर एक ही क्वेश्चन आता है मिलाकर कि Public Policy क्या है, इसकी रेलेवेंस क्या है, प्रासंगिकता क्या है, या फिर दृष्टिकोण, या इसका मूल्यांकन करो। इसके अलावा घूमकर भी क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन आपको उसमें समझने की ज़रूरत है कि Public Policy के बारे में लिखना है। ठीक है, सो आज की जो हमारी क्लास है यूनिट थर्ड Public Policy की, सार्वजनिक नीति की, इसमें हम संकल्पना, प्रासंगिकता, दृष्टिकोण, सूत्रीकरण, क्रियान्वयन और मूल्यांकन, ये छह टॉपिक्स आराम से बिल्कुल साथ में मिलाकर पढ़ेंगे। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहले बात आती है इंट्रोडक्शन की। आप इंट्रोडक्शन देखो, मैंने आपको बहुत सारी वीडियोस में बताया है कि आप इंट्रोडक्शन की जगह सीधा उसकी परिभाषाएँ भी लिख सकते हो, लेकिन इंट्रोडक्शन लिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसके आपको अलग से एक डेढ़ मार्क्स मिलते हैं, क्योंकि टीचर देखो, एक सीनियर टीचर आपका पेपर चेक करता है, वो, वो इतने साल से एक्सपीरियंस्ड है, तो वो आपका आंसर देखते ही समझ जाता है टीचर कि बच्चे ने लिखा क्या है। आप इंट्रोडक्शन में जो बात बताओगे कि Public Policy पे जो क्वेश्चन आया है और जो मैं आपको बताने वाली हूँ उस सब के बारे में आप उसमें जो बताओगे, तो उससे टीचर समझ जाएगा कि हाँ बच्चे ने पढ़ाई लिखाई करी है, तब जाके इस आंसर को लिखा है। तो इंट्रोडक्शन एटलीस्ट आपको आधा से ज़्यादा पेज का या उससे भी ज़्यादा पेज का लिखना ज़रूरी है, क्योंकि आप ऑनर्स के स्टूडेंट्स हो, आपको पता है कि बारह पेज का, दस पेज का आंसर लिखना ही लिखना है। ठीक है, तो देखो जब इंट्रोडक्शन की बात आती है तो इसमें Public Policy के इंट्रोडक्शन में ये वाली बात बताई गई है कि ग्रुप्स, जो ग्रुप्स होते हैं उनमें गोल्स को पाने के लिए बहुत ज़्यादा अधिसत्ता होती है और लक्ष्य प्राप्ति के जो कारण हैं, उनके, उन्हीं के जो संगठन है, उनका पूरा जो वातावरण है, वो निरंतर एक साथ चलता रहता है और उसमें ही आपस में मतलब एक तरीके से साइकिल समझ लो, एक तरीके से साइकिल की तरह वो आपस में ही गोल गोल घूमता रहता है। उसके साथ साथ इसको एक सामाजिक रूप से वैधता भी प्राप्त है, इस चीज़ को, पब्लिक पॉलिसी को सामाजिक रूप से भी इसमें वैधता बताई गई है कि हाँ इसमें समाज की भी एक एक तरीके से इसमें समाज का भी इंटरफेयर है, समाज चाहता है ये सारी चीज़ें हों और समाज ने ही इस चीज़ को आगे बढ़ाया है। उसके साथ साथ इसमें जो प्रबंधकीय वर्ग हैं, उनके लिए ग्रुप का जो गोल है वो काम करने के लिए उन अलग अलग तरीकों के लिए एक प्रदर्शक की भूमिका निभाता है, जिसे संचालन के स्तर पर निपटाया जाता है, पूरा संचालन करने के बाद ही निपटाया जा सकता है। ठीक है, दूसरे तरीके से जो दूसरे प्रतिभागी हैं उनके लिए ग्रुप की गतिविधियाँ गोल्स अचीव करने के संदर्भ में रिलेवेंस होती हैं, प्रासंगिक होती हैं। उसके बाद इसमें ये बताया गया कि लक्ष्य की परिभाषा इत्योजनी ने इस प्रकार दी है। ये एक फिलोसफर हैं, इन्होंने बोला है कि किसी संगठन का लक्ष्य कामों की वह इच्छित अवस्था है जिसे संगठन वास्तविक रूप में मूर्तमान करने या प्रयास करता है। लक्ष्य की अवधारणा विवाद से परे नहीं है। इन्होंने ये बोला है कि किसी भी संगठन का जो लक्ष्य है, किसी भी ग्रुप का जो गोल है, वो कामों की वो इच्छा बनाता है, वो इच्छा अवस्था करता है जिसे संगठन जो है, पूरा ग्रुप जो है वो रियलिटी में एक मूर्त जो मतलब एक तरीके से मूर्तमान करने के लिए, सामने चीज़ें रखने के लिए, एक तरीके से रियलिटी दिखाने के लिए बहुत सारी प्रयास करता है, कोशिशें करता है। लक्ष्य की अवधारणा विवाद से परे होती है, उसमें कोई विवाद नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। उसके साथ साथ ग्रुप के जो लक्ष्य हैं, गोल्स हैं, उनका अर्थ हमेशा बिल्कुल बिल्कुल भी स्पष्ट नहीं होता है, घूमता रहता है। कोई ग्रुप में, अब ग्रुप है, एक पूरा ग्रुप है, आप हो, एग्जाम्पल देती हूँ, आप हो, मैं आपके ग्रुप में हूँ, आप मेरे ग्रुप में हो पूरा। अब मैं सबसे पूछूँगी, उन सबके अलग अलग पर्सपेक्टिव होंगे, आप सभी स्टूडेंट्स के अलग अलग पर्सपेक्टिव होंगे कि नहीं मेरा ये है, नहीं मेरा ये है, मैं बोलूँगी मेरा ये है। हो भी सकता है कि आप बहुत सारे बच्चे मेरे समर्थन में हो, हो सकता है सारे ही मेरे समर्थन में हो, लेकिन जहाँ एक ग्रुप की बात आ जाती है वहाँ पर अलग अलग दिमाग चलते ही चलते हैं। तो उसके साथ साथ यहाँ यही वाली बात बोली गई है कि संगठन के लक्ष्य का अर्थ हमेशा बिल्कुल स्पष्ट नहीं होता है। लक्ष्य पर हम कई दृष्टियों से विचार करते हैं, बहुत सारे तरीकों से उसको देखा जाता है, जैसे मैंने आपको अभी यहाँ पर बता दिया। उसके साथ साथ एक टॉलकॉट नाम के फिलोसफर हैं, उन्होंने बोला है कि योजना के अनुसार, एक पूरी प्लानिंग के अनुसार सामाजिक स्तर पर सांगठनिक लक्ष्य उन्हीं ज़रूरतों का विस्तार होते हैं जो समाज के जीवन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। इन्होंने बोला है कि जो योजना के अनुसार, पूरी प्लानिंग के अनुसार जो सोशल स्तर पर पूरे इंस्टीट्यूट के गोल्स होते हैं कि हाँ हमें सोशली एक पूरे समाज के लिए ये चीज़ करनी ही करनी है, तो उनकी ज़रूरतों का विस्तार होते हैं और जो समाज के जीवन के लिए बहुत ज़्यादा ही, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। दूसरी तरफ से ये दृष्टि देखी जा सकती है, एक तरीके से इस नज़रिए से देखा जाता है कि ग्रुप का लक्ष्य ग्रुप के सदस्यों की रियलिटी, जो रियल में उनके लक्ष्य हैं, उनके अलावा कुछ भी नहीं होता। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको समझाती हूँ। इन्होंने यहाँ पर ये बात बोली है कि जो ग्रुप का गोल होता है वो एक उनके ग्रुप के सदस्यों के रियल वाले जो गोल हैं उनके अलावा और कुछ नहीं होता। मैं आप समझ लो कि हम एक पार्टी में काम करते हैं, आप मेरे स्टूडेंट्स और मैं आपकी लीडर हूँ, ठीक है, और हमारा गोल है इस जगह की सड़क सही करवाना, सड़क साफ़ करवाना, या फिर कुछ वहाँ पे हैंडपम्प नहीं है वहाँ हैंडपम्प लगवाना, कुछ करना। तो हमारा एक तरीके से ये रियल वाला रियल वाला पर्सपेक्टिव हम लेकर बैठे हुए हैं कि हमें ये करवाना है तो करवाना ही है, हम इसको नहीं छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर ये वाली बात बोली गई है कि संगठनों का लक्ष्य संगठन के सदस्यों के व्यक्तित्व लक्ष्यों के अलावा और कुछ भी नहीं होता है। लेकिन इसकी बहुत सारे आलोचक हैं, वो ये बोलते हैं कि यहाँ पर जो एक लोक नीति का इस्तेमाल होता है वो अपने मतलब के लिए किया जाता है, किसी के काम के लिए बिल्कुल भी नहीं किया जाता। अब यहाँ पर बात बोली गई है कि लोक नीति लोक कल्याण की भावना पर आधारित है। सरकार का एकमात्र उद्देश्य जनता की मांगों को पूरा करना है और उनकी समस्याओं का समाधान करना होता है, ठीक है। उन इन उद्देश्यों को पूरा करने के लिए सरकार कोई निर्णय लेती है उसे लोक नीति ही कहते हैं। ये पूरा जो मैंने आपको अभी समझाया है सिर्फ इस चीज़ को बताने के लिए, समझाने के लिए मैंने आपको पीछे ये सब चीज़ें बताई हैं। जो सरकार हम पब्लिक के लिए काम करती है उसे लोक नीति कहते हैं। साफ-साफ अल्फाजों में इस चीज़ को ये बोला जाएगा। उसके बाद बात आती है लोक नीति की अवधारणा और इसके सिद्धांत की, कॉन्सेप्ट और थ्योरीज इसकी है क्या। देखो, लोकनीति सरकारी निकायों और सरकारी अधिकारियों द्वारा विकसित की जाती है। इन्होंने बोली है कि लोक नीतियाँ जो हैं वो सरकारी निकाय जो होते हैं उनके द्वारा और सरकारी अधिकारियों के द्वारा डेवलप की जाती है, लेकिन जो गैर सरकारी लोग हैं और एजेंसियां हैं वो उनका भी, वो भी इन पर प्रभाव, उनका भी प्रभाव पड़ता है, वो भी लोक नीति में बहुत ज़्यादा एक तरीके से अपना योगदान देते हैं। प्राइवेट कंपनीज वगैरह जो होती हैं वो अपना फ़ायदा देखती हैं, लेकिन थोड़ा बहुत लोक नीति का भी ख्याल रखती हैं। लोक नीतियों का संबंध किसी विशेष प्रश्न पर निश्चित समय के भीतर की गई कार्यवाही से ही होता है। इन्होंने बोला है जो लोक नीति है, पब्लिक पॉलिसी है, उसका रिलेशन किसी विशेष, किसी स्पेशल जो क्वेश्चन है उस पर एक लिमिटेड टाइम के अंदर अंदर कार्यवाही करना ही होता है। एग्जाम्पल मैंने अभी आपको दिया है, दोबारा बता देती हूँ। सड़क वाली बात है, एक निश्चित समय पर हमें उसको सही करवाना ही करवाना है। उस पर बहुत से एक्सीडेंट हो रहे हैं, बच्चे खेलते खेलते गिर जाते हैं, लोगों के पैर मुड़ जाते हैं पत्थरों की वजह से, वो गिर जाते हैं। तो हमारा पर्पस है उसको एक निश्चित समय में कुछ भी करके सही करना, ठीक है। उसके बाद लोक नीति नियमों का एक ऐसा समूह है जिन्हें निर्धारित उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है। इन्होंने बोला है कि लोक नीति एक नियम जो होते हैं, नियमों का एक ऐसा समूह है जिनका जो उद्देश्य होता है वो एक मतलब प्राप्त करने के लिए वो प्रयोग किया जाता है, ठीक है।
उसके बाद बात आती है परिभाषा की। देखो, परिभाषा मतलब बहुत सारे फिलोसफर्स देते हैं। आपने जो बुक परचेज़ कर रखी है, मैंने आपको जो राइटर्स बता रखे हैं, उसमें भी बहुत सारे फिलोसफर्स ने परिभाषाएँ दे रखी होंगी। तो इसके साथ साथ रिचर्ड रोज़ नाम के फिलोसफर हैं, उन्होंने बोला है कि नीति कोई निर्णय नहीं होता है, बल्कि कार्यवाही हेतु मार्ग है। ये नीति है जो किसी उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए ढांचा उपलब्ध करवाती है। इन्होंने नीति को बहुत जोर देते हुए कहा है कि नीति जो होती है, पॉलिसी जो होती है, वो कोई एक डिसीजन नहीं होता है, बल्कि एक कार्यवाही करने के लिए एक मोहरा बन जाता है, मार्ग बन जाता है। और ये जो पॉलिसी है वो किसी पर्पस को पाने के लिए एक ढांचा उपलब्ध करवाती है। पॉलिसी बनेगी तभी उस चीज़ को प्राप्त किया जा सकता है। भारतीय संदर्भ के अनुसार ये बोला जाता है कि ये सरकारी नियम और कार्यक्रम होते हैं जिन पर व्यक्तिगत तथा सामूहिक रूप से विचार विमर्श किया जाता है। ठीक है, ये बहुत ईजी अल्फाजों में मैंने आपको यहाँ पर लिखा है ताकि आपको इसको बहुत अच्छे से समझ आ जाए कि इसमें आपको पढ़ना क्या है और लिखना क्या है। उसके बाद बात आती है प्रभावकारिता की, एफिकेसी की। देखो, इसमें बोला जाता है कि मतलब प्रभावकारिता की बात ना की जाए, लक्ष्यों की बात करना सबसे ज़्यादा दिमागदार एक तरीके से बताया जाएगा। उसके साथ साथ लक्ष्य वो हैं जिन्हें पाने के लिए कुछ भी इंसान कर सकता है, वो भी वो जिनमें जुनून भरा हो। अब गवर्नमेंट तो करेगी ही करेगी क्योंकि उनको पब्लिक के लिए करना है। इनमें ये बात भी शामिल है कि कोई भी लक्ष्य को रियलिटी में प्राप्त किया गया है या नहीं किया गया है। प्रभावकारिता वो विस्तार है, वो एक तरीके से वो चीज़ है जिसमें कोई भी संगठन या समिति संसाधनों के दायरे में बंद कर अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकता है। कोई कार्य कुशलता जो होती है, एफिशिएंसी, उसको ही प्रभावकारिता मान लिया गया है। और मतलब एक तरीके से कार्य कुशलता जो होती है ना, कार्य करने की कुशलता कितनी है आपके अंदर, उस चीज़ को प्रभावकारिता का यहाँ पर नाम दिया गया है। और उसके साथ साथ कार्य कुशलता का संबंध उस प्रक्रिया से है जिसके तहत कोई संगठन अपने संसाधनों के अल्पमत इस्तेमाल द्वारा अपने लक्ष्यों के बहुत ज़्यादा पूर्ति के लिए कर, करता है। इस प्रकार कोई भी जो वो होता है, संगठन होता है, वो बिना किसी भी कार्य कुशलता के हुए प्रभावकारी हो सकता है। एक किसी भी कार्य कुशलता एफिशिएंस के होने के बजाय वो एक इफ़ेक्टिव हो सकता है। मतलब यहाँ पर एक तरीके से कार्य कुशलता और प्रभावकारी अल्फाज जो है, वर्ड जो है, उसका इस्तेमाल किया गया है, यूज़ किया गया है एक ही काम को बताने के लिए कि अगर वो उसको करने की क्षमता नहीं है और है, सॉरी, उसको उसको करने की क्षमता है तो उसे और प्रभावकारी बनाकर, प्रभावकारिता का नाम देकर उसमें और इफ़ेक्ट डाले जा सकते हैं।
उसके साथ साथ संगठन की जो प्रभावकारिता है उसका जो Evaluation है, उसकी वास्तविक जो प्रक्रिया है पूरी, जितना कोई सोच सकता है उससे ज़्यादा कठिन होती है। आप कितना सोचो कि हाँ ये करना है, ये करना है, ये करना है, लेकिन वो उससे कई ज़्यादा कठिन होती है, बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। इस संदर्भ में दो वैकल्पिक मॉडल सुझाए गए हैं। एक तो जो गोल मॉडल है वो उसको गोल मॉडल कहा जाता है, और इस अभिगम का मानना ये होता है इस मॉडल का कि एक सांगठनिक जो प्रभावकारिता है उसका मात्र इसके गोल्स या उत्पादन के लिहाज से Evaluation करना होता है। ठीक है, यहाँ पर ये बात इनको बताई गई है। उसके बाद ये बात आती है कि प्रभावकारिता की परिभाषा अनेकानेक अनुकूलों और रख रखाव संबंधी गतिविधियों के अधिकतम संतुलन की स्थिति के रूप में दी जाती है और संगठन की गतिविधियों को जो कार्य संपादन का निर्धारण करती है उन्हें निम्नलिखित रूप से पहचाना जा सकता है। वो क्या है? संसाधन एकत्र करना, संगठन में निवेश करना, समूह की विभिन्न हेतु को संतुष्ट करना, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। और भी बहुत सारी हैं, जैसे निर्गतों का उत्पादन करना, संगठनों में निवेश करना तो मैंने आपको बता ही दिया है। और जो समूह है उनमें आचरण और व्यवहार के नियमों के मतलब एक तरीके से उनको बिठाना, मेल करना उनका आपस में, ये सारी चीज़ें। फिर इसके साथ साथ देखा जाता है कि जिस सीमा तक कोई भी संगठन अपनी सभी गतिविधियों के बीच अधिकतम संतुलनकारी रिश्ता बनाए रहने में सफल होता है, उसी प्रभावकारिता उसी सीमा पर निर्भर होती है। इस तरीके से प्रभावकारिता बहुत सारी गतिविधियों का संयोजन है और इसमें से हर गतिविधि संसाधन रूपांतरण उत्पाद प्रक्रिया से संबंधित है और बृहत्तर वातावरण के अनुकूल ही उसको समझा जाता है। ठीक है, सो आपकी जो थर्ड यूनिट है वो कंप्लीट हो गई है पब्लिक पॉलिसी वाली। इसके बाद हम फोर्थ यूनिट करेंगे जिसमें आपको न्यू Public Administration और आपका वो है सुशासन है, गवर्नेंस है, ये सारी चीज़ें आपको इसमें मैं बहुत अच्छे से पढ़ाऊंगी। ठीक है, सो नेक्स्ट क्लास हमारी इलेवन फेब थर्सडे को होगी। और आज की क्लास को लेकर कोई भी क्वेश्चन हो, डाउट हो या सजेशन हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स या हमारे telegram चैनल पे पूछ सकते हैं। So thanks for the watching and best of luck all.